नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे बहुत ही पॉपुलर स्टॉक के बारे में, जिसका नाम है Unitech Ltd. तो Unitech Ltd के लिए बहुत ही बड़ा अपडेट है। यहाँ पे कंपनी का जो बोर्ड का मीटिंग हुआ था उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। और यहाँ पे ये भी देखेंगे जो स्टॉक है लगातार गिर रहा है, कब से यहाँ पे रिकवरी आ सकते हैं स्टॉक के प्राइस में। तो लेकिन वीडियो के स्टार्ट में बिग डिस्क्लेमर, जो भी स्टॉक एक रिस्की कैटेगरी में आता है तो जो भी पैसा लगा रहे खुद का स्टडी जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आपने देखा रहेगा यहाँ पे पिछले छः महीने के जो रिटर्न है कंपनी ने 940% के शानदार रिटर्न दे अपने एग्जिस्टिंग शेयर को। लेकिन आपने देखा रहेगा स्टॉक भाग रहा था, लेकिन पिछले एक हफ्ते से स्टॉक लगातार गिर रहा है। तो देखिए ऐसे पेनी स्टॉक में पंप एंड डंप चलता रहता है। अगर कोई स्टॉक लगातार अपर सर्किट में भागता है तो गिरते समय लोअर सर्किट में गिर सकता है, ये आपको लोगों को पता रहेगा। तो अभी तो फिलहाल आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे यूनिटेक कंपनी के लिए अच्छे अच्छे न्यूज़ आ रहे हैं। आने वाले समय में आपको यहाँ पे रिकवरी देखने के लिए मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे लोअर सर्किट तोड़ने के लिए जो स्टॉक है लगातार कोशिश कर रहा है, लेकिन हेवी प्रेशर होने के कारण यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं बहुत सारे लोग यहाँ पे सेल कर रहे हैं। इसकी वजह से यहाँ पे इसका जो लोअर सर्किट है टूट नहीं पा रहा। जिस दिन यहाँ पे ज़्यादा लोग बाहर आ जाएंगे तो वापस यहाँ पे अपर सर्किट लग सकता है आने वाले समय में। आप लोग इंतज़ार कर सकते हैं यहाँ पे अपर सर्किट का, दो तीन दिन के बाद यहाँ पे अपर सर्किट लगने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। ये तो यहाँ पे कंपनी के परफॉर्मेंस के बारे में आप जान लेते हैं एग्जैक्टली जो कंपनी ने बोर्ड का मीटिंग लिया था उसका क्या हो चुका है। तो हम लोग आ गए बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो जैसे कि हमने इससे पहले भी कवर किया था, 12 फरवरी को, सॉरी, ट्वेल्थ फरवरी को यहाँ पे कंपनी की इवेंट पेश करने वाले, अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पेश करने वाले। तो देख लेते हैं कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा है क्वार्टर थ्री के लिए। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं यूनिटेक ने जो भी रिजल्ट पेश किए थे, इनका जो लॉस है इस क्वार्टर में लगभग 665 करोड़ का लॉस हो चुका है यहाँ पे दिसंबर 2023 के क्वार्टर में। तो खराब परफॉर्मेंस ऐसा बोल सकते हैं। तो देख लेते हैं क्वार्टर टू क्वार्टर परफॉर्मेंस कैसे है कंपनी का। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं इस बार कंपनी जो रिजल्ट पेश किए उनका जो नेट प्रॉफिट है वो लगभग है 665 करोड़ का इनको घाटा हो चुका है, लॉस हो चुका है। As compare to the last quarter company को अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट हुआ था, उस टाइम पे सिर्फ फाइव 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 करोड़ का यहाँ पे घाटा हुआ था। तो आप लोग चेक कर सकते हैं ईयर टू ईयर इनका जो नेट प्रॉफिट है या फिर जो नेट लॉस है यहाँ पे बढ़ चुका है। एक ख़राब साइन है, लॉस नहीं बढ़ना चाहिए कभी भी क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर। नेक्स्ट जो यहाँ पे इनका जो सेल्स है वो भी डिक्लाइन हो चुका है लगभग 33.59% से। आप लोग चेक कर सकते हैं इस बार जो नेट सेल्स है लगभग 60.78 करोड़ था और लास्ट क्वार्टर में 91 करोड़ था। तो क्वार्टर टू क्वार्टर जो कंपनी का सेल्स है वो भी डिक्लाइन हो चुका है, यहाँ पे नीचे गिर चुका है। बहुत ही खराब साइन है, कंपनी ऑलरेडी स्ट्रगलिंग मोड में, एटलीस्ट कंपनी के जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट रहेंगे उसमें थोड़ा बहुत कंपनी ने प्रॉफिट दिखाना चाहिए था। एटलीस्ट घाटा फॉर द एग्जांपल सौ करोड़ का था तो उसको कम करके अस्सी करोड़ सत्तर करोड़ दिखाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसकी वजह से स्टॉक लगातार लोअर सर्किट में गिर रहा है। अगर कुछ अच्छी उम्मीद होती तो स्टॉक वापस से रिकवर हो सकता था, लेकिन अभी तो फिलहाल एक ही उम्मीद है यूनिटेक कंपनी के स्टॉक के प्राइस अप होने के, वो है उनका जो रेशन प्लान सक्सेसफुली पास होना बहुत ही ज़रूरी है और जो भी होम बायस है उनको उनके घर मिलना बहुत ही ज़रूरी है। अगर ऐसे दो चीज़ें होती जो यहाँ पे बारह रुपये का पंद्रह रुपये का स्टॉक है आराम से तीस रुपये के आसपास जा सकता है, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है, अगर उस उल्टा होता है तो मैं भी स्टॉक की प्राइस है लगातार लोअर सर्किट में गिर सकती है। ये तो था आज के यहाँ पे यूनिटेक कंपनी के लिए। तो आप लोग अगर पुराने शेयर होल्डर है तो इंतज़ार कर सकते हैं, आने वाले समय में थोड़ी बहुत रिकवरी हो सकती है, लेकिन आप फ्रेश इन्वेस्टर है यहाँ पे पैसा लगाने का सोच रहे तो थोड़ा ही पैसा लगा के चल सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत सालों से यहाँ पे अटक चुके हैं टॉप प्राइस पे, क्योंकि एक ज़माने में स्टॉक का प्राइस था लगभग फाइव हंड्रेड रुपये, अभी ट्रेड कर रहा है सिर्फ पंद्रह रुपये के आसपास। तो आप लोग सोच सकते हैं लगभग जो लोग हैं दस साल से इंतज़ार कर रहे हैं रिकवरी का, लेकिन स्टॉक अभी तक रिकवर हुआ नहीं है। ये आपके माइंड में होना बहुत ही ज़रूरी है। ये तो था आज के वीडियो पे यूनिटेक कंपनी के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।